आखे खोलो वच्छ आपने हमारी प्रात्न सुली प्रभू हाँ आपके दर्शनों से हमारी तपस्या सफल हो गई प्रभू कि आपको बार बार पेड़ां कि ए रिशी कुमारों कि आप चारों ने मुझे प्रसंद किया कि पच्चा निश्पाप होता है निर्विकार होता है इसे लिए आपने बालकी रहने की कामना की जो पूर्ण हुई जिससे आपने मुह पर विजय प्राप्त कर ली और अहनकार उसे तो आपने अपने मन को स्पर्ष करने का अवसर ही नहीं दिया आप धन्य हैं है सनक सनंदन सनातन सनत कुमार मैं जानता हूं आप सभी इच्छाओं से परे हैं फिर भी मैं अपनी इच्छा से आप चारों को वर्दान देता हूं कि आप सदैव सुतंत्र रहें स्रिष्टी में कोई ऐसा स्थान नहीं कोई ऐसा लोग में जहां आप नहीं जा सकते आपके लिए स्रिष्टी का हर द्वार खुला है विश्णु धाम भी हां सनातन आप चारों के माध्यम से ही ज्यान और भक्ति का प्रसार होगा प्रभू हम जब चाहे तब आपके प्रत्यक्ष दर्शन कर सकेंगे निश्चे ही हम अनुप रहे तुए प्रभू परंपिता मेरा कष्ट निवारण कीजिए मेरे बुद्धी मुझे बहुत दुखी कर रही है बात बात पर यह प्रश्ण करती है और मैं उन प्रश्णों का उतर नहीं दे पाता क्या प्रश्ण है नारत मधू कैटव को आपने राक्ष सिल्पन किया था ना हां परन्तु यही तो परंपिता एक और तुम राक्षुसों को अपना पार्शत बनाकर वैकुंट द्वार पर उनकी नियुक्ति कर दी है और दूसरी ओर मेरे बड़े भाईयों को किसी भी समय किसी भी स्थान पर किसी भी धाम और किसी भी लोक में प्रवेश्ण करने की अनुग्या वि विश्णू ने क्यों किया कहीं मेरे भाई वैकुंट धाम की और चल पड़े तो निश्चय ही सनक सनंदन सनातन और सनच कुबार वैकुंट धाम जाएंगे कि परंतु क्यों प्रभू की लीला कि यह स्रिष्टी विकास का एक चरण है नारद कि नारायन नारायन कि रुक्यूं गए हमें वर्दान प्राप्थ है हम किसी भी समय प्रभू के प्रत्यक्ष दर्शन कर सकते हैं चलो बीतर चलो रिशिवरो हम शमा चाहते हैं हम इस समय आपको बीतर नहीं चाहने देंगे आप प्रभू विश्राम कर रहे हैं किन्तु हमें तो स्वें प्रभू ने अनुग्यादी है हम किसी भी समय उनके दर्शन कर सकते हैं इसलिए पार्शदो हमें ना रोकिए हमें जाने दीजिए नहीं महात्माव हम विवश हैं हम आपको प्रभू के विश्राम में बाधा नहीं डाले देंगे भ्राता शिरी सनंदन जरा ध्यान से देखो यह व्यकुन धामी है निश्चे यही व्यकुन धाम है व्यकुन धाम तो निर्विकार है यहां विकारों को इस्थान कैसे मिला भगवान तो मुह से परे हैं उनके इन पाश्चोदों में मुह की उत्पत्ति कैसे हुई भढ़ा तह श्री निरंकार परमात्मा के द्वार पर आंकार ने आकार कैसे धारन कर लिया अप दौनों तो परम्धाम का वातावरन विक्रित करें आप दोनों को वेकुन धाम में रहने का कोई अधिकार नहीं रिशिवरों हम से भूल हो गई हम शमा प्रार्थी हैं आपका अप्राथ शमा नहीं किया जा सकता कुह को की सबांगे तबिद दूर होगा का जासा ना करें आपको झाल लुष्थ हमेश्राप मत दिजिए हमेश्राप मत दिजिए रिशीवर हमेश्रामा कीजिए हे जय हे विजय कि निराश होने की आवशक्ता नहीं है पार्षत कि वैकुंठ लोग से तुम्हारा पतन निश्चित था सनक सनंदन सनातन और सनत कुमार तो केवल इस पतन का माध्यम बन गए परें तु ऐसा क्यों प्रभू क्यों स्रिष्टी के विकास में तुम दोनों को प्रम्हदेव का सहयोग देना है असुरकुल में तुम्हें तीन जन्म लेने हैं और जन्म के पश्चात मेरा विरोध करना है इस प्रकार सब लोकों में धर्म के महात्मे को बताने में अब प्रतेक्ष रूप से मुझे तुम्हारी सहायता मिलेगी इसलिए हे जय हे विजय इन रिश्यों के शाप को वर्दान समझकर स्विकार करो जो आक्या प्रभू भगवान की लीला को समझना बड़ा दुश्कर है पिताश्री जय विजय के पतन के लिए मेरे भाईयों को माध्यम बना लिये प्रभू ने अब उत्सुक्ता ने मानसिक उवापो करना आरम कर दिया है कि जय विजय कहां जर्म लेंगे वत्सनारत मेरे दस मानस पुत्रों में से केवल कश्यप वसिष्ट और अत्री इन तीन पुत्रों में ही गर्ष्ट धर्म पालन करना स्विकार किया है जिन में से वसिष्ट और अत्री रिशी धर्म की मर्यादा में रहकर गर्ष्ट धर्म का पालन करेंगे और कश्यप बिना किसी मर्यादा के वत्सनारत कश्यप के यहां देभ भी जन्म ले सकता है और दैत्त भी नारायल, नारायल